कल हमने जो मंगलाचरण के संदर्भ में गणेश जी की वंदना की व्याख्या की थी, आज जो हम करेंगे व्याख्या वो है सरस्वती वंदना। के सरस्वती के बिना, सरस्वती क्या है, सरस्वती देवी किसकी है? वाणी की देवी है। सरस्वती के बिना तो सब जीवन ही निरर्थक है। साहित्यकार जो होता है वो सरस्वती की वंदना तो करता ही है। केशव ने सरस्वती की बड़ी सुंदर ढंग से वंदना की है और ऐसी वंदना केशव के द्वारा की गई है, वो आपके सामने है। केशव वंदना करते हैं, बानी जग रानी की उदारता बखानी जाए, ऐसी मति को तो उदार कौन की भई। देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तपव्रत, कही कही हारे सब कही न केहू लही। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है, केशवदास केहू न बखानी काऊ पे गई। वर्णे पति चार मुख, पूत वर्णे पांच मुख, नाति वर्णे छठ मुख, तदपि नहीं नहीं। अब देखो यहाँ आप देखेंगे कि बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए, ऐसी मति को धो उदार कौन की भई। बानी जगरानी की, बानी, बानी का अर्थ क्या है? वाणी, वाणी की देवी। अब जगरानी, वाणी की देवी जगरानी कौन है? सरस्वती। केशव कह, कह रहे हैं सरस्वती देवी आपकी उदारता इस संसार में श्रेष्ठ है। वाणी जगरानी की उदारता बखानी जाए, किससे बखानी जा सकती है? आपकी उदारता, आपका वर्णन कोई नहीं कर सकता। आपकी जो श्रेष्ठता है उसका वर्णन, आपकी उदारता का वर्णन कोई भी नहीं कर सकता। ऐसी मति को धो उदार कौन की भई, ऐसी मति किसकी भई, ऐसी बुद्धि किसकी है जो आपका वर्णन कर सके, सरस्वती का संपूर्ण वर्णन कर सके। ऐसी मति किसी की नहीं हुई है, आज तक तो नहीं हुई है। जो ये कह दे कि मैं सरस्वती के गुणों का, सरस्वती की महिमा का मैं पूर्ण रूपेण वर्णन कर दूं, केशव कैसा कहते हैं कि ऐसी मति किसी उदार की नहीं हुई है, ऐसा कोई भी नहीं कर सकता है इस संसार में। अब आगे उदाहरण के द्वारा वो कहते हैं, देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तपव्रत कई कई हारे सब कही न केहू लही। देवता जो है, इस संसार में सबसे श्रेष्ठ कौन है? देवता, जो अमर है, अजर है, सब कुछ जानते हैं। कहते हैं कि देवता सब कुछ जानते हैं। भूत, भविष्य, वर्तमान, तीनों कालों के बारे में देवता ही जानते हैं, वो भी देवता सरस्वती का वर्णन नहीं कर सकते। जो प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध, जो सिद्धि में प्रसिद्ध हो गए, देखो अलग अलग है। जो सिद्धि में जिस, जिन्होंने प्रसिद्धि प्राप्त कर ली, वो भी सरस्वती के, सरस्वती का जो है गुण है, सरस्वती के गुण है, सरस्वती की श्रेष्ठता है, उसका बखान नहीं कर सकते। सिद्ध, जो सिद्धियाँ जिन्होंने प्राप्त कर ली, आठ सिद्धियाँ हैं, वो भी नहीं। और ऋषिराज तपवर्ध, ऋषिराज ऋषियों में जो राजा है, केशव की यही तो विशेषता है, ऋषियों में जो राजा है, जो ऋषियों में श्रेष्ठ है, जो ऋषिराज है, वो भी सरस्वती के गुणों का, सरस्वती के तप, तप का, उदारता का वर्णन नहीं कर सकते। और तपवर्ध कई कई हारे सब, कहीं न केऊ लई, कह कर कर हार गए सब। तपवृद्ध, अब तपवृद्ध क्या है? तपस्या में जो वृद्ध हो गए, तपस्वी, श्रेष्ठ तपस्वी, तपवृद्ध। देखो केशव ने जो शब्दों का चयन किया है, बड़े सुंदर ढंग से चयन किया है केशव ने। और तपवृद्ध हारे सब, कई कई हारे सब, कहीं ना केऊ लई, कह कर कर के हार गए सब, और किसी से भी उस सरस्वती की उदारता का वर्णन नहीं किया गया है, अर्थात उसमें सफल नहीं है, उसके वर्णन करने में कोई भी सफल नहीं है। उनकी प्रशंसा सबने की है, गुणों का बखान सबने किया है, और करते हुए भी वो सफल नहीं हुए। अब देखो तीन बातें, भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है, केशवदास केहू न बखानी का उपे गई। भावी, भूत और वर्तमान, देखो होना क्या चाहिए इसमें, क्या आना चाहिए, क्रम क्या होता है। आप से तीन जब अनिवार्य हिंदी में है उसमें भी आएगा। तीन जो काल बताए हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। जगत बखानत है, देखो क्रम केशव कविता में यह है कि क्रम आगे पीछे हो सकते हैं। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है, केशवदास के उना बखानी का उपे गई। भावी भविष्य में, भविष्य काल में भी सरस्वती के गुणों का बखान होगा। भूतकाल में भी सरस्वती के गुणों का बखान हुआ है और वर्तमान में केशव कह रहे हैं, मैं और दूसरे कवि जो हैं वो बखान कर रहे हैं। जगत बखानते और केशवदास के न बखानी का उपे गई। केशवदास जी कहते हैं कि किसी से भी उसके गुणों का बखान नहीं हुआ है, कोई भी उनके गुणों का संपूर्ण बखान नहीं कर सका। अब जो आपके है भावी भविष्य में तो करेंगे, भूत भूतकाल में भी, अब भूतकाल में किन्होंने, किन लोगों ने, बहुत से जो हुए हैं कवि हुए हैं, उन्होंने भूतकाल में इसका वर्णन किया है, वर्तमान में कर रहे हैं और भविष्य में इसका बखान किया जाएगा। केशवदास जी कहते हैं किसी से भी केहू ना बखानी का उपे गई, किसी से भी इसका संपूर्ण बखान नहीं किया गया। वर्णे पति चार मुख, पूत वर्णे पांच मुख और नाती वर्णे छठ मुख तदपि नहीं नहीं। देखो केशव की विशेषता इसमें जो व्याख्या आपके है, यहाँ कह रहे हैं वर्णे पति चार मुख। सरस्वती के पति कौन हैं? सरस्वती के पति ब्रह्मा जी, जिनके चार मुख हैं। अब पूत वर्णे मुख, पूत वर्णे पांच मुख, पूत, पूत कहते हैं पुत्र को। पांच मुख वाला देवता कौन है? आपसे अगर ये पूछे कि पांच मुख वाले देवता कौन है तो क्या उत्तर होगा? अलग अलग आएंगे। पांच मुख किसके हैं? देखो संख्या का वर्णन किया है इसमें, जो संख्या का वर्णन किया है चार, पांच और छह, केशव की विशेषता रही है। पांच मुख वाले कौन हैं? कौन से देवता है? वो है महादेव। शिव के पांच मुख हैं और यहाँ उनको पुत्र बताया गया है। और नाति वर्ण षठमुख तदपि नहीं नहीं, और नाति शिव का पुत्र कौन है? छह मुख वाला कार्तिकेय। कार्तिकेय शिव का पुत्र है। उन्होंने भी इसका जो वर्णन किया है वो भी संपूर्ण रूप से सरस्वती के बखान का वर्णन नहीं कर सके, सरस्वती के गुणों का बखान नहीं कर सकते, सरस्वती की जो उदारता है उसका बखान नहीं कर सके। ये क्यों लाया है केशव? बहुत सी विस्तार से व्याख्या की जा सकती है इसमें। अब पहले है देखो, हम सांसारिक संबंध देखते हैं तो आ, पत्नी के पास पति रहते हैं, उनके गुणों को जानते हैं क्योंकि वो साथ में रहते हैं। तो ये कहते हैं पति भी उसके गुणों का वर्णन नहीं कर सकता। पुत्र है वो माँ के गुणों को जानता है, पुत्र जानता है, सबसे ज़्यादा पास में रहता है, पुत्र भी रहता है, वो भी उसके गुणों का वखान नहीं कर सका। और नाती जो है, पुत्र है, पुत्र का पुत्र, वो भी उनके गुणों का बखान नहीं कर सका। मुख तदपि नई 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 बातें आती है, नए नए गुण, नए नए वर्णन, नई नई उदारताएं उनके सामने आती है और वो भी पूर्ण रूपेण वो उनका वर्णन नहीं कर सकते। अब कुछ लोग केशव पर ये आरोप लगाते हैं, ये कहते हैं कि केशव को पौराणिक ज्ञान नहीं था, पुराणों की बातों का ज्ञान केशव को नहीं था, ऐसा आरोप लगाते हैं। किस लिए लगाते हैं? वो कहते हैं कि शिव सरस्वती के पुत्र नहीं है। ऐसा वो इसलिए कह सकते हैं कि उन्होंने पुराणों को पढ़ा नहीं है। जिन लोगों ने पुराणों का अध्ययन अच्छी तरह किया है वो ऐसी बातें नहीं कर सकते, क्योंकि केशव तो महापंडित थे। केशव को पुराणों का उन्होंने अच्छी तरह अध्ययन किया है, तो वो ऐसी बात जो पुराणों में न है, नहीं वो वो यहाँ नहीं लिख सक कह सकते। शिव पुराण में आया है कि महादेव स्वयं ब्रह्मा जी के पुत्र बनते हैं। अब वो माया से बने या किससे बने, ये पुराणों की बात है। और लोक कथा भी ऐसी आती है कि जब शिव की शादी होती है तो शादी में गोत्राचार और पिता आदि के नाम बताए जाते हैं। तो शादी में जब शिव से पूछा गया कि आपके पिता का नाम क्या है, देखो इसमें आपको रोचकता है। तो शिव ने क्या बताया पिता का नाम? शिव ने पूछा कि पिता का नाम भी बताना पड़ेगा कि शादी करने तो बताना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा ब्रह्मा, मेरे पिता ब्रह्मा हैं। तो पूछा अच्छा आप बताओ ब्रह्मा जी के पिताजी का नाम क्या है, अर्थात आपके दादाजी का नाम क्या है? तो शिव सोच में पड़ गए। तो उन्होंने क्या बताया? विष्णु। अब कहा विष्णु के पिता का नाम बताओ।
शिव उलझन में हो गए तो शिव ने क्या कहा? विष्णु का पिता कौन है? मैं, शिव, अर्थात मैं स्वयंभू। ये लोक कथाओं में आता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि केशव को धार्मिक ग्रंथों का ज्ञान था, उन्होंने अध्ययन किया है और इसी के बारे में उन्होंने वर्णन किया। दूसरी बात कि जो चार मुख से सरस्वती का वर्णन करे तो भी सरस्वती के गुणों का पूर्ण रूपेण वर्णन नहीं कर सकते। पांच मुख से जो सरस्वती के गुणों का वर्णन करे वो भी पूर्ण रूप रूपेण सरस्वती के गुण उदारता का वर्णन, और छह मुखों से जो करे वो भी नहीं कर सकते। तो मैं तो, केशवदास जी कहते हैं कि मेरे तो क्या है, एक मुख है, मैं एक मुख से सरस्वती के गुणों का वर्णन कैसे कर सकता हूँ। यह जो बात है इसमें बताई गई है। केशव ने व्याख्या इसकी और भी विस्तार से हो सकती है, और भी विस्तार से हम इसको कह सकते हैं, लेकिन केशव ने देखो कि पहले तो संबंध की बात की और फिर संख्या की बात की, चार, पाँच और छः, और इसका जो सुंदर वर्णन किया केशव में, इसमें अलंकार अनुप्रास तो है ही, यमक अलंकार भी है, और जो छंद है मन हरण कवित छंद है, जिसका बड़ा सुंदर वर्णन केशव ने किया। अब हम कल जो है अगले जो आपके वीडियो है राम की वंदना के बारे में व्याख्या आपको अगले में बताई जाएगी।